हम तो सिताफल खाएंगे बहुत पसंद है मेरे कुतो एक भी दिकत हो रही है हम लोगों को और आप काटने देखिए ऐसे कौन भी करते हैं तो नहीं निकाले दोस्तों और ऐसे ही खाना खारे देखिए यह गलत है या सही है कमेंट करके बताओ हाँ दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आशा करती हो आप लोग भी अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ अधिर है सब लोग प्राणाम कर लो देखिए माता जी का मंदीर है और अभी हम सितापत तोड़ेंगे देखिए हमारा हस्ब पर देखिए ताक्टर पर आये हस्बेंट जी वाँ पर सितापत तोड़ रहे है देखिए जाएंगे वीडियो पुरा बताऊंगी यह देखिए हस्बेंट जी तोड़ रहे हैं याँ पर और बहुत सारे कांटे हैं याँ पर यह देखिए कितने सारे सिताफल है वाव बहु अब नहीं तोड़े होंगे गाइस उसले यहां पर देखिए कितना सुंदर है सिताफल यह देखिए हस्बिन जी तोड़ रहे हैं और मैं लेकर आई हूँ यह देखिए थैला मैं भी भरूंगी ठीक है देखिए डेर सारे हैं हम तो सिताफल खाएंगे बहुत पसंदे मेरे को तो एक भी पका नहीं है क्या है हाँ हाँ तोड़ो वह भी तोड़ो यह देखिए कितना अच्छा है यह छोड़ देंगे नीचे वाले एक कद पके रहे तो अच्छा रहता है को खाने के लिए अच्छा रहता है इसमें दालो यह लो पहले दालो वह आपर भी खे और दोस्तों मैं भी तोड़ूंगी पाप हमेरे हस्बिन जी अकेले तोड़ रहे हैं पड़ पड़ के तोड़ूंगी में फास्ट जब तिन्हें वीडियो ऐसे देखते रहूं अइसे देते रहो कि वह सारे हैं कितने निकेल लेंगे अब लोगों को जरूर दिखाऊंगी यह देखें कितना प्यारा प्यारा है सिताफल और दोस्तों इनका खाने का मज़ा आलगी रहता है इनका सीजन में ही खाना तो अच्छा लगता है और इनका सीजन के टैमी पे आता है यह सिताफल और हमेरे याप पर तो जेंगल में जाके तोड़ना पड़ता है तो तोड़ सकते हैं और आप लोग तो खरीती करते हैं कुछ लोग और कुछ लोग तोड़के खाते होंगे और यह देखिए इतना बड़ा सा है यह देखिए यह वाला सिताफल चलिए मैं भी तोड़ूंगी यह देखिए दोस्तों कितने सारे तोड़े हैं अभी तोड़ने का बाकी है और यह देखिए यह देखिए यहां तोड़ लिए हैं यह देखिए यह देखिए और ये देखिए टांक्टर से कर रहे हैं काम और इसी तरह से करते हैं को टांक्टर का काम ये देखिए और ये देखिए किस तरह से चलाते हैं खेत में ये देखिए इसी तरह से खेत का काम रहता है और यह देखिए दोस्तों फेनली याँ पर हस्बेन जी ये टांक्टर नहीं फिरा करते हैं और ये देखिए इतना सारा घास है याँ पर करने के लिए और ये ही ये जो बोलते हैं ये टांक्टर में आ रहा था उसलिए नहीं हो रहा है उसलिए खास निकाल रहे हैं और यहां पर गुडी है बसाना गुडी और यह भी क्लीन करते हैं हम लोग यह देखिए दोस्तो हमारा फाइनल लुक और यह मेरी जटानी बड़ी जटानी है और ये मेरा लुक है देखिए अभी हमारा घास पूरा काटने का है ये पूरा बहुत बढ़ा है इनको काटिंगे भी और ये देखिए इतना लंबा लंबा है और इनको क्या बोलते पता नहीं है घास को क्या बोलते की और काटने में बहुत दिक्कत हो रही है देखिए दिदी सती अगता करना और घास निकाना हैं हम लोगों को और पुरा दिन लगेगा देखिए दोस्ता आज क्या करते क्या की पता नहीं और हाथ भी कितना दर्द होता की पता नहीं ठीक है पुरा वीडियो शुरू करेंगे चलिए देखिंगे लाश तक यह देखिए दोस्तों फैनली हमारा देख घास काटने वाले थे इतना काट चुकी थी हमेरी दीदिया और हम दोनों मिलके काटे हैं वातला काटे हैं देखिए और अभी देखिए अब खाना खाएंगे भूख बहुत जोर से लग रही है और खाना खाने के बाद अभी कितना ह देखिए यह देखिए इतना काटे हैं दोस्तों यह से वात तलक देखिए पुरा लाश्ट में आप सुबह में बताया थे ना जब वासे काटे थे अभी यहां पर एंडिंग करें हैं और खाना खाने के बाद फिर से शुरू करेंगे चलिए खाना खाएंगे आप लोग भी खाल लो हम भी खाएंगे चलिए यहां पर हजबेन जी का भी आदा खेथ हो चुका है देखिए पूरा टाक्टर मारने का और यह देखिए हमान टाक्टर घ्री है अभी रोटी खाएंगे हम और यह देखिए दीदी रोटी दाल रही है यह आपर खा रहे है हस्बेन जी आपर ससूर जी यह देखिए दीदी खाना दाल रही है और हम लोग भी खाएंगे और यह लेकर आए है खाना और यह देखिए हमारा हस्बेन जी चपल नहीं निकाले दोस्तों और ऐसे ही खाना खारे देखिए यह गलत है या सही है कमेंट करके बताओ ना खा रहे हैं अभी देखिए और सश्चुर जिनका भी प्लेट लग चुका है देखिए अब तेशा खोड़ा एदर काला है जूपा अगाला हिए लॉट अर अबि मैंबी खाहूंगी यह देखिये मेरा लुक चैनले खानाखाएएंगे मेरें कोबी दालो दीदी हाथ होंगी मेरें प्लेट मेरे को प्लेट देऊने प्लेट प्लेट फैनली दोस्तों खाना भी हो चुका है और दुपेर का खाना हो गया हस्बेन जी अभी जा रहे है दूसरे खेद को ओए फैनली ये खेद भी हो चुका है यहाँ पर दीदी भी खाना खाली है और पुपा जी भी खाली है अब जा रहे है बाई अब जा रहे है हस्बिन जी और हमारा काम भी करेंगे देखिए दोस्तों फैनली हमारा खेद का काम इतना हो गया है और ये देखिए हमेरे गाए के लिए घास लेकर जा रहे है और इतना सारा निकाले है अभी मेरी जटानी दीदी भंद रही है देखिए और देखिए और आज का ब्लॉग देखिए हमारा अभी अभी चलेंगे हमारा बैल का भी जो बैल बंडी है वहाँ पर ठैरी है वहाँ पर जाके हम यूड़ो शुरू करेंगे चलिए देखिए हमारा घास तो इतना घास निकाले अभी निकालने का है अभी निकालने का बाकी ह आप बोलते हैं आपलोग क्या बोलते की पता नहीं आपने हैं इसी तरह से मारते हैं और यह देखें इतना वा बड़ा साखेत है उतना मुर्ख है और इतना बाकी है इतना कल आके मारते हैं और हो जाएंगा एक छेट कंब्लेट हो जाएंगा 너 अभी की पूरा हमारा दिन भी रात होने वाली है भी उसलिये टेम भी हो चुका है अभी 6 बद चुके फैनली जाएंगे अभी देखिए सब निकाल रहे हैं अब बैल बंडी पर जाएंगे दोस्तों इसे सुर्जे भी निकाल रहे हैं और यह देखिए दोस्तों बैल अभी तलक नहीं आए फिर भी मेरी जटानी चड़के इंतजार कर रही देखो यह देंकिए फैनली आगे है अभी कालिया यह धूलिया अ फैनली यह भी जा रहे हैं दोस्तों यह देंकिए हमारा बैल बंडी भी जारी है और बैल बंडी पर बैट गें हैं यह देंकिए पुरा हरा बारा बेस छोड़के अभी फाइनली दोस्तों हमारा वीडियो अभी यहीं पर यन करेंगे क्यों बोले तो अभी घर जा रहे हैं और अभी पुरा रात होने वाली है उसलिए घर को चेली जाएंगे और यहीं हमारा वीडियो कैसा लगा लाइक करना सब्सक्राइब करना और मोटिवेशन देना और वीडियो को प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले हमारा वीडियो पुरा पसंद आया तो लाइक करना शेयर करना और ठीक है टेक एन बाए नेश वीडियो के लिए